झूठा लड़का और भेड़िया की कहानी। बहुत समय पहले की बात है, एक बार एक गांव में एक लड़का रहा करता था जो कि पास की पहाड़ी पर चरते गांव की भेड़ों को देखकर ऊब गया था। अपना मनोरंजन करने के लिए उसने चिल्लाया, भेड़िया, भेड़िया, भेड़िया भेड़ों का पीछा कर रहा है। जब गांव वालों ने उसकी चीख सुनी तो वे भेड़िए को भगाने के लिए पहाड़ी पर दौड़ते हुए आए। लेकिन जब वे पहुंचे तो उन्होंने कोई भेड़िया नहीं देखा। उनके गुस्से वाले चेहरों को देखकर लड़का खुश हो गया। उसे यह देखकर मजा आया। सभी गांव वालों ने उस लड़के को चेतावनी दी कि भेड़िया भेड़िया चिल्लाओ मत लड़का, जब कोई भेड़िया नहीं है। इसके बाद वे सभी गुस्से में वापस पहाड़ी से चले गए। अपने मनोरंजन के लिए बाद में एक बार फिर से चरवाहा लड़का फिर चिल्लाया, भेड़िया, भेड़िया, भेड़िया भेड़ों का पीछा कर रहा है। उसने देखा कि ग्रामीण भेड़िए को डराने के लिए पहाड़ी पर दौड़ रहे हैं। यह देख उसे फिर से आनंद आने लगा। जब उन्होंने देखा कि कोई भेड़िया नहीं है तो उन्होंने सख्ती से उस लड़के को कहा कि जब कोई भेड़िया नहीं है तब उसे उन्हें नहीं बुलाना चाहिए। केवल भेड़िया के आने पर ही उन्हें उसे पुकारना चाहिए। जब वो गांव वाले पहाड़ी के नीचे जा रहे थे तब वो लड़का मन ही मन मुस्कुराया। बाद में लड़के ने एक असली भेड़िए को अपने झुंड के तरफ आते देखा। घबराए हुए वह अपने पैरों पर कूद गया और जितना जोर से चिल्ला सकता था चिल्लाया, भेड़िया, भेड़िया। लेकिन गांव वालों ने अब की बार सोचा कि वह उन्हें फिर से बेवकूफ बना रहा है और इसलिए वे मदद के लिए नहीं आए। गए। सूर्यास्त के समय ग्रामीण उस लड़के की तलाश में गए जो अपनी भेड़ों के साथ नहीं लौटा था। जब वे पहाड़ी पर गए तो उन्होंने उसे रोते हुए पाया। यहाँ वास्तव में एक भेड़िया था। झुंड चला गया। मैं चिल्लाया, भेड़िया, लेकिन तुम नहीं आए, वह चिल्लाया। यह सब वो रोते हुए कहा। अब एक बूढ़ा आदमी लड़के को सांत्वना देने गया। उस जैसे ही उसने उसके पीठ पर अपना हाथ रखा, उसने कहा, झूठे पर कोई विश्वास नहीं करता, भले ही वह सच कह रहा हो। अब उस लड़के को अपनी गलती का पछतावा हुआ। सीख। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि झूठ से विश्वास टूट जाता है, भले ही आप सच कह रहे हो, कोई भी झूठ पर विश्वास नहीं करता है। इसलिए हमेशा सच बोलना चाहिए।